एक्यूरेसी भी बहुत अच्छी है, more than 95% is a very very good accuracy. और ये हमारा लॉस फंक्शन है, ठीक है। लॉस जैसे जैसे एक्यूरेसी बढ़ती जाएगी वैसे वैसे लॉस फंक्शन कम होता जाएगा, यानी कि लॉस वैल्यू जो है कम होती जाएगी। Hi everyone, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम मनदीप है और आज की वीडियो में मैं आपके लिए एक और नया end to end deep learning का PROJECT लेके आया हूं। और ये PROJECT है flood detection using satellite images with the help of deep learning model. तो आज की वीडियो में हम सारी चीज़ें कवर करेंगे। सबसे पहले हम कवर करेंगे डेमो, उसके बाद हम जो है डेटा सेट बताएंगे कि डेटा सेट हमने कहाँ से लिया है, उसके बाद जुपिटर नोटबुक और मॉडल की ट्रेनिंग कैसे करी है, मॉडल को कैसे क्रिएट किया है, उसके बाद जब मॉडल ट्रेन हो गया है तो हमने कैसे बैकएंड को बनाया है, कैसे फ्रंट एंड को बनाया है और कैसे इसको as a complete working project बनाया है। हम आर्किटेक्चर को भी एक्सप्लेन करेंगे। तो आज की वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, बट अगर आप जेन्युइनली पूरा लर्न करना चाह रहे हैं कि चीज़ें कैसे काम करती हैं तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं डेमो के साथ। ओके, तो जैसा कि आप मेरी स्क्रीन देख पा रहे हैं, यहाँ पे मैंने एक वेबसाइट खोल रखी है, यानी कि वेब पेज ओपन कर रखा है और ये मेरे लोकल पे होस्टेड है, one twenty seven zero dot zero dot one and eighty eighty port पे रनिंग है। यहाँ पे जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, ये मेरा बैक एंड रनिंग है। और ये सबसे पहले हम जो है इसका एक डेमो करेंगे। डेमो में हम यहाँ पे हमें क्या करना है कि बेसिकली ये PROJECT क्या करता है कि जैसे आपको कोई flood affected area की सैटेलाइट इमेज दी जाएगी और आपके मॉडल को बताना है कि क्या वो एरिया एक्चुअल में फ्लडेड है कि नहीं है। तो ये मॉडल जो है वो प्रेडिक्ट करेगा कि पर्टिकुलर रीजन और particular location is it flooded with water और नॉट। तो जैसा कि आप मेरी स्क्रीन देख पा रहे हैं, आपको क्या करना है, आपको कुछ नहीं करना, आपको एक इमेज अपलोड करनी है। जैसा आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मेरा फ्लड डेटा सेट है, यहाँ से मैं डैमेज वाली भी और नॉन डैमेज वाली भी दोनों का एक वो दिखा देता हूँ डेमो करके। यहाँ से इमेज को सिलेक्ट करना है। इमेज सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको प्रीव्यू दिख जाएगा। प्रीव्यू करने के बाद जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो ये इमेज जो है मॉडल के पास चली जाएगी और मॉडल आपको बताएगा कि ये फ्लडेड है कि नहीं है। तो जैसा आप देख पा रहे हैं इसने रिस्पॉन्स दिया है कि this is flooded and the probability is 0.97, that means 97% probability है कि ये एरिया जो है फ्लडेड है। एक मैं दूसरी एक किसी लोकेशन कोई और दिखा देता हूँ। जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं डैमेज मतलब कि ये एक्चुअल में डैमेज लोकेशन है विद द फ्लड, तो इसने मॉडल ने करेक्ट प्रेडिक्शन करी है। यहाँ पे नो डैमेज मतलब ये वो वाले इमेजेस हैं ऑफ those area जहाँ पे फ्लड का कोई ज़्यादा इफेक्ट नहीं है। तो कोई भी एक रैंडम इमेज ले लेता हूँ मैं। इमेज को ब्राउज किया, ब्राउज करने के बाद जो है आपको कुछ नहीं करना, उसको आपको सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद जो है आपको मॉडल दो सेकंड के एक सेकंड के अंदर अंदर बता देगा कि ये पर्टिकुलर इमेज या पर्टिकुलर एरिया जो है फ्लडेड है कि नहीं है। जैसा आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, prediction is not flooded and probability is 0.0001। So ये भी बिल्कुल करेक्ट प्रेडिक्शन है। तो ये तो हुआ डेमो। डेमो जो है बहुत ही देखने में बहुत सिंपल लग रहा है, लेकिन एक्चुअल में बहुत सारा एफर्ट गया है इस पूरे प्रोजेक्ट को वर्किंग करने के लिए। तो उसके बाद हम आ जाते हैं, नेक्स्ट हम आ जाते हैं डेटा सेट के ऊपर। डेटा सेट के ऊपर बात करते हैं। जैसा आप यहाँ पे मैं अपने वीएस कोड में भी दिखा देता हूँ, ये मेरा वीएस कोड है, ये मेरा पूरा प्रोजेक्ट का स्ट्रक्चर है Flood Detection का। यहाँ पे आप, मैं एक एक चीज़ वन बाय वन पूरी डिटेल में कवर करने वाला हूँ। सबसे पहले यहाँ पे फ्लड डेटा सेट, ये मेरा डेटा सेट है। डेटा सेट के अंदर जो है मेरे चार फोल्डर हैं, टेस्ट, टेस्ट अनदर, ट्रेन और वैलिडेशन अनदर, ठीक है। अब इनके अंदर जो है ये इमेजेस हैं, इमेजेस जैसा आप देख पा रहे हैं, ये जो कि मैंने अभी डेमो के टाइम पे यूज भी करी थी। तो डिफरेंट टाइप की इमेजेस हैं। सैटेलाइट ने जो इमेज कैप्चर करके आपको दी है वो एरियल व्यू से वो वाली इमेजेस हैं। सारे फोल्डर्स के अंदर ऐसी ही इमेजेस हैं। अब उन इमेजेस का यूज करके आपको जो है ये बताना था कि पर्टिकुलर एरिया फ्लडेड है कि नहीं है। तो ये है सिंपल सा डेटा सेट। इसमें डेटा सेट में अलग से ज़्यादा कुछ है नहीं, इट्स प्लेन सिंपल कि आप ये समझ लीजिए कि सैटेलाइट ने एक पर्टिकुलर एरिया की पर्टिकुलर लोकेशन, जियो लोकेशन की इमेजेस जो है आपको फोटो कैप्चर करके आपको दे दी है। अब आपको यू आपको मॉडल बनाना है कि आपको बताना है कि क्या वो एक्चुअल में फ्लडेड है, कौन सा एरिया फ्लडेड है, कौन सा नहीं फ्लडेड है। तो ये हो गया हमारा डेटा सेट का बात। उसके बाद हम बात करते हैं हमारी जुपिटर नोटबुक की, यानी कि हमने कैसे मॉडल को क्रिएट किया, कैसे मॉडल को ट्रेन किया और वो सारी डिटेल। अब मैं ये सारी डिटेल वन बाय वन सारी चीज़ें धीरे धीरे आपके लिए कवर करूंगा। जैसा आप मेरी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ये मैंने जुपिटर नोटबुक को खोल लिया है। मैंने कुछ लिंक्स जिनको रेफर किया था वो यहाँ पे मैंने डाल दिए हैं और अब मैं इसमें वॉक थ्रू करवाऊंगा। वॉक थ्रू का मतलब ये है कि मैं हर एक वर्ड को बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं कवर करूंगा, बट मैं कोड को इस तरीके से कवर करूंगा कि इट विल मेक सेंस कि कहाँ पे क्या हो रहा है, ठीक है। तो चलिए जल्दी से आगे बढ़ते हैं। उसके बाद सबसे पहले आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, सबसे पहले मैंने जो कुछ लाइब्रेरीज हैं जो हमें चाहिए उनको इंपोर्ट किया है। इंपोर्ट करने के बाद उसके बाद यहाँ पे सेकंड सेल में यहाँ पे हमने क्या किया है कि जो हमारी फ्लड का डेटा सेट है, जहाँ पे जो फ्लडेड डेटा सेट है, यानी कि जहाँ पे इमेजेस हैं, वहाँ पे बस मैंने एक जस्ट फॉर नॉलेज पर्पज की कहाँ ये प्रिंट करवाया कि कितनी फाइल हैं, किस फोल्डर में है और uh, कितने साइज की हैं। जैसा आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ट्रेन अनदर का एक फोल्डर है, उसके अंदर दो सब फोल्डर हैं, डैमेज और नो डैमेज, और हर फोल्डर के अंदर पाँच हजार फाइल हैं और इतना इतने साइज की फाइल है, इतना मतलब टोटल साइज है, ठीक है। उसके बाद इनमें से कुछ इमेजेस जो है करप्टेड थी, बहुत ज़्यादा नहीं थी, दस बीस इमेजेस थी। तो दस बीस इमेजेस जो करप्टेड थी उनको मैंने डिलीट किया है, जो कि बेसिकली जेपीजी कन, उसमें कन्वर्ट नहीं हो रही थी।
उसके बाद यहाँ पे जो है मैंने अपना डेटा फ्रेम बनाया है। डेटा फ्रेम में हम, हमने कै, कैसे बनाया है कि हमारे पास आप ऐसे समझ लीजिए कि एक फोल्डर के अंदर बहुत सारे सब फोल्डर हैं। यहाँ पे मैं आपको दिखा भी देता हूँ। जैसे ये मेरा एक पेरेंट फोल्डर है फ्लड डेटा सेट, इसके अंदर चार फोल्डर हैं, टेस्ट, उसके अंदर फिर दो सब फोल्डर हैं, डैमेज और नो डैमेज। यहाँ पे सारी डैमेज वाली लोकेशंस हैं, उनकी इमेजेस हैं। यहाँ पे नो डैमेज मतलब जहाँ पे फ्लड का कोई डैमेज नहीं है वो वाली इमेजेस हैं, सैटेलाइट इमेजेस, ठीक है। ऐसे ही मैंने क्या किया है कि इन सब की यूज करके एक डेटा फ्रेम बनाया है। डेटा फ्रेम में हमने क्या किया है, एक पाथ कॉलम बनाया है जो कि एग्जैक्ट पाथ हमने जो हमारी इमेजेस का पाथ है वो लिया है। उसके बाद डैमेज एक कॉलम है जो कि ये बताता है कि डैमेज है कि नहीं डैमेज है। अब ये चीज़ हमने कहाँ से उठाई है, हमारे हर फोल्डर के अंदर दो सब डायरेक्टरी है, एक डैमेज और नो डैमेज। तो हमने जो भी वैल्यू है उसके हिसाब से यहाँ पे फोल्डर की वैल्यू आ जाएगी। जैसे मान लीजिए ये एक आ, हमारी जो है आ, हमारी जो है इमेज थी फ्लड डेटा सेट के अंदर, टेस्ट फोल्डर के अंदर, डैमेज फोल्डर के अंदर, तो ये जो डैमेज है वो यहाँ पे डैमेज कॉलम के अंदर आ गया। जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं image D F dot path dot map lambda x dot parent dot stem, तो स्टेम का यूज करके हमने यहाँ पे डैमेज की वैल्यू को फिल किया है। उसके बाद डेटा स्प्लिट हमने यहाँ पे ऐसे ही डेटा स्प्लिट की वैल्यू को फिल किया है, लोकेशन को फिल किया है। लोकेशन हमारी जो, जैसे हमारी बेसिकली एक्चुअली क्या है कि जो इमेजेस के नेम है वो लोकेशन के हिसाब से नेम्ड है। तो जैसे लॉन्गिट्यूड और फिर अंडरस्कोर, ये मेरा लैटिट्यूड है। तो basically these two strings are separated by your underscore. तो ये आपकी इमेज के नेम के अंदर है ये सारी डिटेल। तो मैंने इन दोनों, ये मेरी लोकेशन हो गई यानी कि लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड वैल्यू, और अगर मैं उनको डिवाइड कर दूंगा मतलब ये मेरा इतना पार्ट लॉन्गिट्यूड का है और ये वाला पार्ट जो है लैटिट्यूड का है। तो ऐसे करके मैंने अपना एक पूरा डेटा फ्रेम बना लिया है। डेटा फ्रेम बनाने के बाद मैंने एक क्विक डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इमेजेस किया है कि बस जस्ट चीज़ें एक्सप्लोर करने के लिए, समझने के लिए कि हाँ कहाँ पे बेसिकली जो है आपका flood affected area है, कहाँ पे नहीं है, वो सारी डिटेल है। इसमें matplot lib का यूज़ किया है और ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं। जैसे यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे आपको प्लॉट से ज़्यादा समझ में आएगा। उसके बाद जैसे दो प्लॉट बनाए हैं मैंने, एक प्लॉट में है यहाँ पे जो आपका लॉन्गिट्यूड है, यहाँ पे लैटिट्यूड है। मैं इस वाले लेफ्ट वाले प्लॉट की बात कर रहा हूँ। इसमें ऑरेंज वाले डॉट्स हैं वो वैलिडेशन डेटा को दिखाते हैं और जो ब्लू वाले डॉट्स हैं वो ट्रेन डेटा को दिखा रहे हैं, ठीक है। अब इसी डेटा को मैंने दूसरे तरीके से प्लॉट किया है। लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड की वही वैल्यू है, लेकिन यहाँ पे जो ब्लू डॉट्स हैं वो दिखा रहे हैं कि डैमेज है और जो ऑरेंज डॉट हैं वो दिखा रहे हैं कि नो डैमेज है, ठीक है। लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड के हिसाब से उनको बस जस्ट प्लॉट किया है, उसके ऊपर और अलग से कुछ नहीं है। उसके बाद जैसे zoom in on a specific geographic location to see more detail. अब इन्हीं डिटेल्स, इन्हीं जो जियोग्राफिक लोकेशन है उनको थोड़ा सा जूम करके देख रहे हैं हम। जैसे डैमेज वाली ये वाली लोकेशंस है। ऑल इमेजेस, मैं अगर सारी इमेजेस को प्रिंट करूँ तो वो वो ऐसे मतलब लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड के हिसाब से ऐसे डिस्ट्रीब्यूटेड है, और नो डैमेज वाली मेरी ये है, ठीक है। तो उसके बाद हम आ जाते हैं इमेज ट्रेनिंग के ऊपर। उससे पहले, इमेज ट्रेनिंग से पहले इमेज की कुछ चीज़ें हमें चेक कर लेनी चाहिए, जैसे कि इमेज किस साइज की है और कितने चैनल हैं, वो सारी चीज़ें। तो यहाँ पे हमने वही किया है। सबसे पहले हमने सी वी टू को इम्पोर्ट किया, उसके बाद C V two dot I M read एक इमेज रीड एक मेथड होता है, उसका हमने यूज करके यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये हमें वैल्यू देता है one twenty eight into one twenty eight one twenty eight three. इसका मतलब ये है कि इमेज का size one twenty eight by one twenty eight है और उसमें तीन चैनल है। तीन चैनल का मतलब हो गया आपका आर जी बी, ठीक है। और उस इमेज की बेसिकली जो numpy उसके टाइप जो है वो यू इंट है। तो ये भी हमें चाहिए होता है क्योंकि tensorflow में जब हम आगे जाके वो मॉडल बनाएँगे तो कुछ जो है हमें मॉडिफिकेशन करनी पड़ेगी, we need to convert it to U int sixteen, ठीक है। Minimum value of pixel is zero, maximum value of pixel is two fifty five. ये बहुत ही बेसिक सी स्मॉल स्मॉल सी चीजें हम चेक कर रहे हैं just for the surety purpose. Now let's plot a few, note that OpenCV reads the, तो अब हम क्या कर रहे हैं कि हाँ हमने इमेजेस को जस्ट प्लॉट करके देखा है। जो इमेजेस हैं बेसिकली ये डैमेज वाली इमेजेस हैं और ये नीचे जो है हमारी नो डैमेज वाली इमेजेस हैं, जस्ट वही वाली जो इमेजेस हैं। आप देख पा रहे होंगे कि सारी इमेज एक सिमेट्रिक साइज की हैं, which means 128 by 128 की सारी इमेजेस हैं। उसके बाद फिर से इन जो ये जो इमेज दी हैं उनके ऊपर जूम इन किया है। जूम इन में हमने क्या किया है, कुछ नहीं, matplot lib को ही उस वो वाली इमेजेस को जूम करके देख रहे हैं बस, दैट्स इट, ठीक है। उसके बाद हम आ जाते हैं, हाँ उसके बाद हम आ जाते हैं कि बेसिकली हमने हमारे जो आपको ये पता होगा कि आ, हर इमेज जो है तीन चैनल से बनती है, आरजीबी जो कलर्ड इमेजेस होती हैं, रेड ग्रीन और ब्लू, इन तीन चैनल से बनती है। तो हमने क्या किया है कि एक जस्ट टू मेक अंडरस्टैंडिंग कि हमारी इमेजेस के अंदर आरजीबी किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूटेड है, वो वाली चीज चेक करने के लिए हमने उनका एक हिस्टोग्राम प्लॉट किया है। सो, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं distribution of pixel values for each colour channel. It helps in understanding the intensity distribution of each channel, which can be helpful for tasks like image pre-processing, gaining insight into color composition of image. So basically जैसे मान लीजिए, जैसे मान लीजिए आप ऐसे समझ सकते हैं कि ऊपर सैटेलाइट घूम रहा है अर्थ के ऊपर, कई बार ऐसा होता है कि कुछ इमेजेस अच्छी आती हैं, कुछ ब्लर्ड होती हैं, ठीक है। तो ऐसे में हमारे लिए थोड़ा सा वो we are just kind of exploring की चेकिंग की हमारी इमेजेस का आरजीबी का डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, दैट्स इट। तो यहाँ पे हमने वो हिस्टोग्राम प्लॉट किया है।
तो ये हमारा जो है जो हमारा हिस्टोग्राम प्लॉट हुआ है आरजीबी चैनल्स का हर इमेज के लिए, ठीक है। तो which is which seems fairly fine की ऑलमोस्ट जो हमारा नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टाइप से लग रहा है आरजीबी चैनल्स का फॉर ईच इमेज, ठीक है। उसके बाद हम आते हैं ट्रांसफर लर्निंग के ऊपर। सो बेसिकली मॉडल क्रिएट, जो इमेज रिलेटेड मॉडल होते हैं उसमें दो तरीके से हम कर सकते हैं। एक तरीका होता है कि फीचर एक्सट्रैक्शन का, दूसरा तरीका होता है फाइन ट्यूनिंग का। फीचर एक्सट्रैक्शन में बेसिकली क्या होता है कि जैसे हमारा जो Convolution Neural Network होता है उसमें हम क्या करते हैं कि हम जो हमारी बेसिकली जो लास्ट वाली जो लेयर होती है क्लासिफिकेशन या प्रेडिक्शन लेयर, उससे पहले जो है आ, हमारे Convolution Network को चॉप ऑफ कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद हम क्या करते हैं, जो भी हम शुरू से इनपुट पास कर रहे हैं और Convolution Neural Network की लेयर्स के थ्रू वो इनपुट पास होके आती है, फिर उसको मल्टी डायमेंशनल हमारे एरे को हम सिंगल डायमेंशनल करके फिर किसी दूसरी एल्गोरिथम को दे देते हैं, जैसे कि लॉजिस्टिक रिग्रेशन हो गया या एसवीएम हो गया, वो वाला पार्ट होता है। एक तरीका तो ये होता है। I am sure कि ये आपको थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लगेगा। इसको समझने के लिए आपको कुछ चीजें पहले से आनी चाहिए, जैसे कि आपका logistic regression, convolution neural network कैसे काम करता है। इसके ऊपर मैंने एक फुल डिटेल में एक वीडियो बना रखी है, अगर आपको नहीं पता है तो आप पहले वो वीडियो देख सकते हैं और उसका लिंक आपको जो है यहाँ ऊपर दिख जाएगा, और आप जो है वो वीडियो को जो आप जो है रेफर कीजिए, आपको समझ में आ जाएगा कि Convolution Neural Network एक्चुअली काम कैसे करता है, ठीक है। और जब आप वो और दूसरा जब आप वो चीज सीख लेंगे तो then you come back here and यहाँ से फिर आप कंटिन्यू कर सकते हैं, तो ये वाली चीज आपको सेंस करेगी। दूसरा तरीका होता है हमारा फाइन ट्यूनिंग का। बेसिकली फाइन ट्यूनिंग में हम क्या करते हैं कि जो हमारा एक प्री ट्रेंड मॉडल होता है उसको उठाते हैं और उसको अपने डेटा के अकॉर्डिंग फाइन ट्यून कर लेते हैं। उसमें जो हमारा बेसिकली हम वो कैसे करते हैं कि जो हमारे फुल्ली कनेक्टेड लेयर होती है उसको हटा देते हैं और new placing a new set of fully connected layer on top of network and then fine tuning these weights to recognize the new object classes. This technique is usually recommended when the training data set is very large and very similar to the original data set. तो हम ये वाला फाइन ट्यूनिंग वाला मेथड इसमें जो है यूज करेंगे। आप कोई सा भी यूज कर सकते हो, मुझे पर्सनली ये वाला मेथड जो है ज्यादा कन्वीनियंट और ज्यादा स्मार्ट लगता है, ठीक है। उसके बाद हम इमेज प्री प्रोसेसिंग करेंगे। बेसिकली हम अपने मॉडल को इमेज जो है इमेज की फॉर्म में नहीं दे सकते। इन सिंपल टर्म्स में आपको बताता हूँ, हमें अपने इमेजेस, जो इमेज डेटा सेट है, अपनी इमेजेस को नंबर्स की फॉर्म में लेके आना पड़ेगा और फिर वो नंबर्स हम जो है अपने मॉडल को देंगे ट्रेनिंग करते टाइम। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इमेज की प्री प्रोसेसिंग करनी पड़ेगी। तो अब आगे आने वाला पार्ट जो है हमारा इमेज प्री प्रोसेसिंग का। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं जैसे जो यहाँ से हमने पाथ निकाल लिए इमेजेस के और लेबल्स, लेबल्स मतलब कि वो एरिया फ्लडेड है कि नहीं है। वन का मतलब है फ्लडेड, जीरो का मतलब है नॉट फ्लडेड, ठीक है। और फिर हमने उनको जो है जैसे क्योंकि हमारे डिफरेंट डिफरेंट फोल्डर्स में थे, ट्रेन फोल्डर में था, एक वैलिडेशन में था, एक टेस्ट में था, उन सब के हमने पाथ निकाल लिए, उनके रिस्पेक्टिव लेबल निकाल लिए, उन सबको फिर हमने जो है ये हमने ये वाला काम किया है पाथ और लेबल निकालने का। उसके बाद यहाँ पे हमने उनको एक डेटा सेट में मर्ज कर दिया है और जैसा आप देख पा रहे हैं फिर वो हमारा जो ऐसा कुछ दिखेगा, ये हमारा पाथ है और ये उसका लेबल है। ऐसे ये ये दूसरी इमेज का पाथ है, ये उसका लेबल है। ऐसे ये तीसरी इमेज का पाथ है, ये उसका लेबल है, ठीक है। अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि हम अपनी इमेजेस को डायरेक्टली नहीं दे सकते, इमेजेस को हमें नंबर्स की फॉर्म में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हमें बेसिकली आप ऐसे समझ लीजिए कि हमारी हजारों इमेजेस डिफरेंट डिफरेंट फोल्डर्स में पड़ी है और हमें हर इमेज को नंबर की फॉर्म में कन्वर्ट करना है। तो हमने क्या किया कि हमने जो एक दो फंक्शन बना लिए, वो फंक्शन हम हर इमेज के ऊपर जो है अप्लाई करेंगे और फिर हमारी इमेज जो है नंबर्स की फॉर्म में आ जाएगी। तो एक फंक्शन तो होता है ये इमेज रीड करने का, इसमें कुछ नहीं है, सिंपल इमेज का पाथ देना है और लेबल देना है और ये हमें इमेज रीड करके दे देगा। दूसरा फंक्शन होता है इमेज को टेंसर की फॉर्म में कन्वर्ट करने का। जैसे आप यहाँ पे देखो, इमेज को टेंसर की फॉर्म में कन्वर्ट करके वो बेसिकली न्यूमेरिकल फॉर्म में ले आएगा। फिर उसकी हम शेप सेट कर देंगे कि इतनी शेप होनी चाहिए और छोटी छोटी जो मॉडिफिकेशन है वो कर देंगे। और उसके बाद जो है हम ये एक दूसरा मेथड टी एफ क्लीनअप का जो हमने वो किया। उसके बाद ये दोनों मेथड जो हैं हम क्या करेंगे, ये दोनों method using this map function her image के ऊपर अप्लाई करेंगे। तो कैसे करेंगे, ट्रेन डीएस के ऊपर हमने मैप फंक्शन मैप को अप्लाई किया, मतलब मैप के अंदर एक जाता है कि एक फंक्शन जाता है। कौन सा फंक्शन, जैसे यहाँ पे देख पा रहे हैं T F dot py function C V two I M read, जो हमने ऊपर डिफाइन किया था जस्ट यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, जो ये जो ये वाला जो हमने ऊपर डिफाइन किया था, ये वाला फंक्शन जो है, हम क्या कर रहे हैं कि ट्रेन डेटा सेट के ऊपर हमने मैप कर दिया इस फंक्शन को और ये फंक्शन हमें एक टप्पल रिटर्न करेगा, उस टप्पल के अंदर आपका एक पाथ होगा और एक लेबल होगा, ठीक है। और ऐसे ही हमने वैलिडेशन डेटा सेट के लिए किया, ऐसे ही टेस्ट डेटा सेट के लिए किया। तो इस कोड से मोस्टली आपको ये चीज समझ में आ जानी चाहिए कि ये वाला कोड जो है मेरे हर इमेज को जो है न्यूमेरिकल फॉर्म में ला के दे देगा मुझे, ठीक है। हमने हर train data set, validation data set, test data set के ऊपर वो कर दिया, ठीक है। यहाँ पे हमने पहले इमेज रीड करी है, उसके बाद इमेज रीड करने के बाद यहाँ पे फिर वो जो दूसरा फंक्शन था टी एफ क्लिनिक वाला, फिर हमने वो लगाया। ये चीज होने के बाद अब आप ऐस, ऐसा अज्यूम कर सकते हो कि हम उस स्टेज पे आ गए हैं कि हमारी इमेजेस जो है नंबर्स की फॉर्म में आ गई हैं। अब नंबर्स की फॉर्म में आ गई हैं वो ठीक है। एक चीज और हमें जो करनी होती है वो है ऑगमेंटेशन। ऑगमेंटेशन में हम क्या करते हैं कि बेसिकली अपनी इमेज को डिफरेंट डिफरेंट टाइप में देते हैं। जैसे कि मान लो इमेज को फ्लिप करके दे देंगे, रोटेट कर देंगे, शफल कर देंगे, जूम इन कर देंगे, जूम आउट कर देंगे, ताकि मॉडल को एक ही इमेज के डिफरेंट वेरिएशंस मिले और मॉडल को समझ में आए कि मॉडल अच्छे से ट्रेन हो और फिर मॉडल बाद में जो है अच्छे से प्रेडिक्शन भी करे, ठीक है। तो यहाँ पे वो सिंपल वाला कोड है, रो, रोटेट ऑगमेंटेशन लगाना, फ्लिप ऑगमेंटेशन लगाना, और वो सारी चीजें हमने जो है फिर से मैप फंक्शन का यूज करके ये ये दोनों फंक्शन ये दोनों फंक्शन जो है हमने मैप कर दिए अपने ट्रेन डेटा सेट और ये हमारे दूसरे वैलिडेशन डेटा सेट के ऊपर। उसके बाद हम आ जाते हैं, उसके बाद ये वाला जो है हमने शफल किया है बेसिकली। तो हमने तीन चीजें करी हैं, फ्लिप किया है, दूसरा हमने रोटेट किया, फ्लिप किया और शफल किया। तो शफल में हमने क्या किया कि जैसे फ्लिप और वो करने के बाद शफल कर दिया सारी इमेजेस को, ताकि मॉडल को ऐसा मॉडल ऐसा ना समझ ले कि जैसे पहली हंड्रेड इमेजेस ओरिजिनल वाली थी और नेक्स्ट हंड्रेड इमेजेस वो बेसिकली ऑगमेंटेड वाली थी। तो हमने सारी इमेजेस को एक दूसरे के साथ पूरा शफल कर दिया, ठीक है। उसके बाद हम आ जाते हैं यहाँ पे, हाँ यहाँ पे हम आ जाते हैं। यहाँ पे हमने बैच साइज को 32 लिया। बैच साइज का मतलब कि हम एक लोट में कितनी इमेजेस लेंगे, तो बत्तीस इमेजेस हम ले रहे हैं। टू की पावर में जनरली लेते हैं बैच साइज, तो जनरली बत्तीस से ही शुरू होता है मोस्ट ऑफ द टाइम, तो मैंने भी बत्तीस लिया। उसके बाद यहाँ पे बैच साइज हमने अप्लाई कर दिया है। उसके बाद यहाँ पे एक बैच ऑफ डेटा को यहाँ पे हम इंस्पेक्ट कर रहे हैं। इंस्पेक्ट में मतलब क्या है कि इसको अब ये हमें ये वैल्यू दे रहा है, ये जो हम इसको इंस्पेक्ट कर रहे हैं, तो इंस्पेक्ट में क्या है कि बत्तीस इमेजेस हैं, हर इमेज 128 बाय 128 की है और उसमें तीन चैनल है, और उन बत्तीस इमेजेस के लेबल ये हैं। लेबल मतलब कि वो पर्टिकुलर एक इमेज क्या रिप्रेजेंट करती है, डैमेज को रिप्रेजेंट करती है, फ्लड को रिप्रेजेंट करती है या नॉन फ्लड को रिप्रेजेंट करती है। So zero is no damage यानी no flood, one is फ्लड और डैमेज। तो ये आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये मेरे बत्तीस लेबल हो गए और ये मेरा एक बैच इस टाइप से दिखेगा। अब हम आ जाते हैं मॉडल के ऊपर। जैसा मैंने आपको बताया था कि हम एक जो है ऑलरेडी जो प्री ट्रेंड मॉडल है उसको लेंगे। बेसिकली वो हमारा बेस मॉडल होता है, तो हमें स्क्रैच से बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो हम क्या करेंगे, वो बेस मॉडल लेंगे, उस मॉडल को जो है अपनी जो लास्ट वाली जो लास्ट वाली लेयर्स को अपनी वाली जो लेयर्स है उस इस मॉडल के ऊपर वो अप्लाई करेंगे और फिर से रीट्रेन करेंगे अपने डेटा के साथ। तो ये मॉडल हमारे डेटा के अकॉर्डिंग फाइन ट्यून हो जाएगा। तो यहाँ पे जैसे आप देख पा रहे हैं ये मेरी इमेज शेप है और यहाँ पे मैंने प्री ट्रेंड मॉडल को Keras application dot V G G sixteen इस लाइन ऑफ कोड से मैंने जो है उसको डाउनलोड कर लिया। जैसे आप देख पा रहे हैं downloading data from this this this. तो ये हमने बेसिकली हमारे पास बेस मॉडल आ गया। अब बेस मॉडल की कुछ थोड़ी सी एक चीजें एक्सप्लोर करी है कि बे, बे, बेसिकली बेस मॉडल का आर्किटेक्चर कैसा है। जैसे आप यहाँ पे देखेंगे बेस मॉडल का आर्किटेक्चर, ये आर्किटेक्चर है कि पहली इनपुट लेयर है, उसके अंदर आउटपुट शेप ऐसी है, दूसरी दूसरी कॉन्वोल्यूशन लेयर है उसकी आउटपुट ऐसी है, तीसरी भी कॉन्वोल्यूशन लेयर है उसकी आउटपुट ऐसी है, चौथी लेयर में मैक्स पूलिंग कर रखी है। पूलिंग होती है हमारी, एक पूलिंग का कॉन्सेप्ट होता है, वो भी मैंने deep learning की प्लेलिस्ट में कवर किया है। आपने को अगर पूलिंग का नहीं पता है तो आप पूलिंग को भी समझिए ताकि आपको अच्छे से रिलेट कर पाएँ कि पूलिंग होता क्या है। तो पूलिंग डिफरेंट टाइप की होती है, एवरेज पूलिंग होती है, मैक्स पूलिंग होती है, मीन पूलिंग होती है। तो वो सारी चीज़ें जो हैं आपको आनी चाहिए। That's what is assumed here before you jump here, आपको ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। तो ये हमारे जो बेसिकली ऑलरेडी बेस मॉडल है ये उसका आर्किटेक्चर है, ठीक है। अब हम आ जाते हैं इससे, हमें ये बस जस्ट चीज़ें एक्सप्लोर करने वाली बात थी कि हाँ इसका आर्किटेक्चर समझने की वाली बात थी। उसके बाद हमें क्या करना है कि हम एक global average pooling, global average layer बनाएँगे, पूलिंग की लेयर बनाएँगे और हम जो है उसको यहाँ पे वो करेंगे। Now apply a tf.keras.layers.dense layer to convert these features into single prediction per image. You do not need an activation function here because this prediction will be treated as logit or a raw prediction value. Positive number predict class 1 and negative number predict class 0. तो यहाँ पे हमने एक डेंस लेयर बनाई है, बेसिकली डेंस लेयर हम क्रिएट कर रहे हैं एक लेयर, और हम कर्नल इनिशियलाइजर दे दिया है और बायस इनिशियलाइजर दे दिया है। ये हमारी प्रेडिक्शन लेयर होगी। अब इस प्रेडिक्शन लेयर के अंदर जो हमने फीचर बैच एवरेज बनाई थी वो हमने ये पास कर दी, ठीक है। अब ये हमारा जो है, उसके बाद हम आ जाते हैं यहाँ पे। Now stack all the components using sequential model. Now T F dot Keras dot sequential, यहाँ पे हमने प्री ट्रेंड मॉडल जो हमने डाउनलोड किया था वो, ग्लोबल एवरेज लेयर जो हमने ऊपर बनाई थी ये वाली, this one global average layer जो हमने ग्लोबल एवरेज पूलिंग लेयर बनाई थी, उसके बाद हमने प्रेडिक्शन लेयर बनाई। तो बेसिकली हमने क्या किया है इन नटशेल, हमने एक आ, ग्लोबल एवरेज पूलिंग लेयर बनाई है, एक प्रेडिक्शन लेयर बनाई है, और जो लास्ट वाली जो इसमें लेयर थी हमने उसको चॉप ऑफ कर दिया, ठीक है। और फिर हम यहाँ पे अपने मॉडल को दोबारा कॉन्फ़िगर कर रहे हैं कि लर्निंग रेट हम इतनी रख रहे हैं, लर्निंग रेट जितनी कम होती है मॉडल उतना अच्छे से ट्रेन होता है। बट लर्निंग रेट में एक पॉइंट ये भी होता है, जितनी कम होगी उतना टाइम लेगा ट्रेनिंग के अंदर। उसके बाद फिर हम यहाँ पे कंपाइल कर रहे हैं, हम ऑप्टिमाइजर पास करते हैं, हमें ऑप्टिमाइजर बताना होता है, उसके बाद लॉस फंक्शन बताना होता है। हम ऑप्टिमाइजर और एडम ऑप्टिमाइजर ले रहे हैं। अब मैंने ऑप्टिमाइजर्स भी कवर किए हैं अपनी डी, इसनी deep learning की प्लेलिस्ट में, आप ऑप्टिमाइजर्स को भी समझिए। ऑप्टिमाइजर्स और आपके एक्टिवेशन एंड लॉस फंक्शन क्या होते हैं, वो सारी चीज़ें कवर्ड है मेरी deep learning की प्लेलिस्ट में, आप उसमें जाके देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। यहाँ पे फिर मैंने मॉडल को कंपाइल कर दिया है और मैट्रिक्स में मैंने दिया है एक्यूरेसी, दैट मीन्स कि हम एक्यूरेसी के ऊपर फोकस करने वाले हैं, मॉडल के लिए सबसे ज़्यादा एक्यूरेसी इंपॉर्टेंट होगी। उसके बाद फिर मैंने मॉडल डॉट समरी करवाया, तो उसके बाद जैसे आप यहाँ पे देख पाएंगे ये वाली लेयर जो पहले प्री ट्रेंड मॉडल था ना उसमें नहीं दिखेगी आपको, ये वाली लेयर, ये वाली दो लेयर। तो जैसा आप देख पा रहे हैं ये VGG16 model, उसके ऊपर मेरी ग्लोबल एवरेज पूलिंग लेयर है और एक मेरी डेंस लेयर है। तो ये वाली लेयर हमने ऐड करी है, ठीक है, ये नीचे वाली दो लेयर, और ये फिर आ, हमारे इतने पैरामीटर हो गए एंड ब्ला ब्ला ब्ला। अब फिर हमने जो है हमें ईपोक्स बतानी होती है कि मतलब कि हम अपने डेटा सेट के ऊपर कितने टाइम्स ऑफ ट्रेन करना चाह रहे हैं। तो यहाँ पे हमने पंद्रह लिया है और हर डेटा और वैलिडेशन स्टेप्स बताए हैं। तो यहाँ पे मॉडल को इवेल्युएट किया है, जो मॉडल यहाँ पे दे रहा है फिफ्टी परसेंट की एक्यूरेसी। इवेल्युएट मतलब जस्ट एक क्विक चेक करना कि ट्रेनिंग से पहले कि क्या कैसा लग रहा है। उसके बाद फिर यहाँ पे हमने ट्रेनिंग शुरू कर दी, जो सारी ऊपर जो हमने चीज़ें कवर कर बेसिकली ट्रेन बैच डीएस बनाया था, इनिशियल ईपोक्स बनाई थी, वैलिडेशन डेटा, वैलिडेशन स्टेप्स, वो सारी चीज़ें लेके हम अब मॉडल को एक्चुअली यहाँ पे ट्रेन कर रहे हैं। यहाँ पे मॉडल हमने शुरू में पंद्रह ईपोक्स के लिए हम ट्रेन कर रहे हैं, जैसा आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये ट्रेनिंग का डेटा है, ठीक है। अब ट्रेनिंग होने के बाद मैं अगर इसको प्रिंट करवाया, यहाँ पे ये प्लॉट वाला कोड है, मतलब कि उसको इसी डेटा को प्लॉट करवाया। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ब्लू लाइन जो है ट्रेनिंग की है, ऑरेंज लाइन जो है वैलिडेशन डेटा की है, और ये एक्यूरेसी को रिप्रेजेंट कर रही है। मतलब जैसे जैसे हम आगे ईपोक्स वाइज आगे जाते जा रहे हैं तो हमारी जो है एक्यूरेसी अराउंड 85 के परसेंट आसपास आ रही है। तो आप यहाँ पे भी अगर देखेंगे ना लॉग्स में, तो ये देखिए आप देखेंगे 85 परसेंट के आसपास हमारी एक्यूरेसी है ट्रेनिंग डेटा के ऊपर, और वैलिडेशन डेटा के ऊपर हमारी एक्यूरेसी है 84 परसेंट। तो दैट्स वाई ये हमारे जो है ग्राफ ऐसे करके दिख रहे हैं।
यहाँ पे जो ट्रेनिंग का ग्राफ है, ये लॉस फंक्शन का ग्राफ है कि जैसे जैसे हमारी एक्यूरेसी बढ़ेगी वैसे वैसे लॉस कम हो जाएगा, तो ये दोनों एक दूसरे के रेसिप्रोकल होते हैं। उसके बाद हम जो है ये हमने आ, उसके साथ किया है कि जैसे मान लो प्री ट्रेंड मॉडल लिया, उसके ऊपर अपनी एक लेयर, दो लेयर और चिपका दी, एक ग्लोबल एवरेज पूलिंग की और एक डेंस लेयर, और फिर उसके साथ अपने डेटा के साथ ट्रेन किया, 85% की वो आ गई। अब हम क्या करेंगे, हम जो प्री ट्रेंड मॉडल था ना उसमें से भी अपनी जो आ, कुछ लेयर जो है अनफ्रीज कर देंगे। अनफ्रीज का मतलब ये है कि now they are also bound to change, मतलब उनका भी अब मॉडल की एक्यूरेसी में पार्ट आ जाएगा, ठीक है। तो अब हमने ये क्या किया है कि यहाँ पे मॉडल को ट्रेनेबल ट्रू कर दिया और number of layers currently pre trained model में 19 लेयर है और हम बोल रहे हैं कि भाई फिफ्टींथ लेयर के बाद से जो है आप ट्रेन वो कर दीजिए। बेसिकली जो पहली fifteenth layer as it is रहेंगी और फिफ्टींथ लेयर के बाद से जो है आगे वाली लेयर जो है अनफ्रीज हो गई है। दैट मीन्स कि अब उनका कंट्रीब्यूशन होगा मॉडल को अपने डेटा के ऊपर फाइन ट्यून करने में, ठीक है। तो यहाँ पे फिर से हम जो है दोबारा से वही सब अपने मॉडल को कंपाइल कर रहे हैं, रिकम्पाइल कर रहे हैं विद लोअर ट्रेनिंग रेट, और ये फिर से हमने वो डिटेल लगाई है और फिर जो है यहाँ पे इसको मॉडल को प्रिंट करवाया और फिर से हमने जो है फिर से हमने मतलब अपने जो VGG16 था उसकी लेयर्स को अनफ्रीज करके अब हम मॉडल को दोबारा से ट्रेन कर रहे हैं अपने डेटा के ऊपर, 50 इपोक्स और ट्रेन कर रहे हैं। जब हमने ये किया तो हमारी एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा अच्छी आ गई थी, जैसे मैं आपको लास्ट में दिखा दूंगा। यहाँ पे मेरी एक्यूरेसी 99% आ गई थी और वैलिडेशन एक्यूरेसी 97%, मतलब कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी एक्यूरेसी है ये वाली। तो अगर आप ग्राफ भी देखेंगे ना, यहाँ पे मेरी ट्रेनिंग और वैलिडेशन एक्यूरेसी ऑलमोस्ट सेम है। एक तो ये गुड पॉइंट है। अगर आपकी ट्रेनिंग और वैलिडेशन एक्यूरेसी डिफरेंट डिफरेंट है, मतलब कि आपकी ट्रेनिंग वाली एक्यूरेसी 95% है और वैलिडेशन वाली मान लीजिए 60 या 70% के आसपास है, तो दैट मीन्स कि आपका मॉडल जो है ओवर फिट हो रहा है। तो क्योंकि ट्रेनिंग में अच्छी एक्यूरेसी दे रहा है लेकिन वैलिडेशन के साथ अच्छी एक्यूरेसी नहीं दे रहा, ठीक है। तो ये हमारा यहाँ पे गुड साइन है कि ऑलमोस्ट सेम सी ही चल रही है हमारी ट्रेनिंग और वैलिडेशन एक्यूरेसी, और एक्यूरेसी भी बहुत अच्छी है, more than 95% is a very very good accuracy. और ये हमारा लॉस फंक्शन है, ठीक है। लॉस जैसे जैसे एक्यूरेसी बढ़ती जाएगी वैसे वैसे लॉस फंक्शन कम होता जाएगा, यानी कि लॉस वैल्यू जो है कम होती जाएगी। तो ऐसे करके हमने फिर मॉडल को ट्रेन किया और फिर हमने जो है मॉडल को जो है सेव कर लिया। मॉडल को सेव करने के बाद अब हमारा मॉडल जो है सेव हो गया है। सेव करने के बाद इस फॉर्म में आ जाता है, हमने dot H five flood detection trained model की फॉर्म में हम अब हमारा आ गया है, ठीक है।
अब हमारा मॉडल ट्रेन हो गया है और उसको हमने सेव कर लिया। अब हमें बनाना है बैकएंड और फ्रंट एंड। और बैकएंड और फ्रंट एंड का मैं एक क्विक वॉक थ्रू करवा देता हूँ। जैसे कि सबसे पहले मैं बैकएंड की बात करता हूँ। जैसे ये मेरा प्रोजेक्ट का पूरा स्ट्रक्चर है, यहाँ पे डेटा सेट है, यहाँ पे ट्रेंड मॉडल है, ये मेरी नोटबुक है जो कि मैं जस्ट अभी कवर करी है, और ये मेरा फ्रंट एंड और बैक एंड आ गया। पहले बैक एंड की बात कर रहे हैं। बैक एंड में जैसे आप ये यहाँ पे देख रहे हैं, मैंने फ्लास्क का यूज किया है। यहाँ पे मैंने फ्लास्क का ऑब्जेक्ट बनाया। जैसे ही फ्लास्क लोड होगा, मतलब फ्लास्क आपका फ्लास्क सर्वर जैसे ही लोड होगा तो वो वैसे ही इस मॉडल को लोड कर लेगा। लोड करने के बाद यहाँ पे जैसे आप देख पा रहे हैं, मैंने इमेज को प्री प्रोसेस किया है। प्री प्रोसेस करने के बाद, क्योंकि हम इमेज को डायरेक्टली नहीं दे सकते, ठीक है, प्री प्रोसेस करने के बाद हम जो है यहाँ पे प्रेडिक्शन लेयर को देंगे। तो यहाँ पे ये आप ऐसे समझ लीजिए, ये स्लैश प्रेडिक्ट मेरी एक REST एपीआई है जो कि मेरा एक इमेज और बैकएंड आ गया। पहले बैकएंड की बात कर रहे हैं। बैकएंड में जैसे आप ये यहाँ पे देख रहे हैं, मैंने फ्लास्क का यूज किया है। यहाँ पे मैंने फ्लास्क का ऑब्जेक्ट बनाया। जैसे ही फ्लास्क लोड होगा, मतलब फ्लास्क आपका फ्लास्क सर्वर जैसे ही लोड होगा तो वो वैसे ही इस मॉडल को लोड कर लेगा। लोड करने के बाद यहाँ पे जैसे आप देख पा रहे हैं, मैंने इमेज को प्री प्रोसेस किया है। प्री प्रोसेस करने के बाद, क्योंकि हम इमेज को डायरेक्टली नहीं दे सकते, ठीक है, प्री प्रोसेस करने के बाद हम जो है यहाँ पे प्रेडिक्शन लेयर को देंगे। तो यहाँ पे ये आप ऐसे समझ लीजिए, ये स्लैश प्रेडिक्ट मेरी एक REST एपीआई है जो कि मेरा एक इमेज का ऑब्जेक्ट लेके आएगी। रिक्वेस्ट के अंदर एक इमेज का, एक फाइल का इमेज नाम से होगा और इमेज फाइल का ऑब्जेक्ट होगा बेसिकली। उसको मैं लोकली एक बार के लिए सेव करता हूँ। उसके बाद उस इमेज को प्री प्रोसेस करता हूँ। प्री प्रोसेस का मतलब आप ऐसे समझ लीजिए कि इमेज को नंबर्स की फॉर्म में ले आता हूँ। नंबर्स की फॉर्म में लाने के बाद फिर मैं वो नंबर्स जो है इसको दे देता हूँ। फिर मैं उसके उससे प्रोबेबिलिटी डिक्लेयर वो कर रहा हूँ और फिर मैं एक जेसन की फॉर्म में जो है अपना रिस्पॉन्स रिटर्न कर रहा हूँ। तो ये मेरा बहुत ही सिंपल सा, बहुत ही प्लेन सिंपल सा बैकएंड है। और यहाँ पे जो है एक मेरा डिफ़ॉल्ट होम वाला जो यूआरएल है वो मुझे render dot H T M L basically मेरा फ्रंट एंड को लोड करता है। अब हम आ जाते हैं फ्रंट एंड के ऊपर। Front end is my this one index dot H T M L. इसमें इसमें भी मैं सारी चीज़ें नहीं कवर करूंगा, बहुत ही प्लेन सिंपल सी चीज़ें कवर करूंगा। ये मेरा H T M L, C S S वगैरह है और मैं इसमें आपको वो दिखा देता हूँ कि मैं अपना बेसिकली JavaScript का जो मैंने यूज़ कर रखा है कि यहाँ पे जैसे प्रीव्यू इमेज का एक फंक्शन बना रखा है। जैसे ही हम इमेज लोड करेंगे तो वो एक इमेज का प्रीव्यू दिखा देगा। सबमिट इमेज के अंदर हमने क्या कर रखा है कि बेसिकली जो इमेज आती है हम उसको सबमिट करते हैं। उसमें हम क्या करते हैं बेसिकली यहाँ पे आप थोड़ा सा नीचे आके देखोगे प्लेन JavaScript का कोड है कि एक इमेज का ऑब्जेक्ट लेना, आ, उसको एच टी टी पी रिक्वेस्ट बनाना, पोस्ट की फॉर्म में भेजना और किस यू आर एल पे भेजना, वो सब किया है। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं Request dot open post and slash predict, slash predict वाला हमारा कौन सा था यूआरएल जो हमने ऐप डॉट पी वाई में हमने दिखाया था, वो इसको कॉल करेगा। तो दैट मीन्स कि फ्रंट एंड से जब कॉल आएगी तो वो इस मेथड को आएगी, ठीक है। यहाँ पे जैसे फिर मैं उसको भेजता हूँ और फिर जैसे ही मेरा रिस्पॉन्स आता है तो मैं उसको पार्स करता हूँ, क्योंकि मेरा जेसन की फॉर्म में आ रहा है तो मैं उसको पार्स करके और यहाँ पे दिखा देता हूँ फ्रंट एंड के ऊपर। फ्रंट एंड इतना ही है, सिंपल सा है, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है नहीं। बाकी स्टाइलिंग वगैरह है, HTML के टैग्स हैं, CSS हैं और वो सारा, वो सारी चीज़ें हैं। और फाइनली, फाइनली फिर हमारा जो है, आ, जो प्रोडक्ट बेसिकली जो एंड वर्किंग प्रोडक्ट जो बन के आता है वो ऐसा दिखता है। यहाँ पे आप थोड़ा होवर करेंगे तो वो जूम भी हो जाएगा और जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो आपको जो है यहाँ पे वो डिटेल्स भी दे देगा। तो ये हमारा हो गया इसका डेमो। ओके, तो लास्ट में चलते चलते हम जो है एक आर्किटेक्चर की ओर बात कर लेते हैं। क्विक सा आर्किटेक्चर है, बहुत ही सिंपल, ज़्यादा कॉम्प्लेक्स किया नहीं है मैंने। अम, तो जैसा आप मेरी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, एक फ्रंट एंड है, एक बैक एंड है। बैक एंड के अंदर जो है आपका जो है deep learning का मॉडल, जो ट्रेंड मॉडल है उसको होस्ट किया है। बैक एंड हमारा Flask के अंदर रन हो रहा है और फ्रंट एंड बैक एंड एक दूसरे से REST APIs के थ्रू कम्युनिकेट कर रहे हैं। और जो है जो हमारा फ्रंट एंड जो है इसके ऊपर ब्राउजर के ऊपर रन हो रहा है। तो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है नहीं, आर्किटेक्चर में बहुत ही सिंपल सा है। एक फ्रंट एंड एक बैक एंड, बीच में REST APIs एंड एक दूसरे की कॉल जाती है। अगर आप इस प्रोजेक्ट को जो है अपनी किसी भी पर्पज़ के लिए यूज़ करना चाहते हैं, जैसे कि कॉलेज असाइनमेंट के लिए या फाइनल, फाइनल ईयर के सबमिशन के लिए, प्रोजेक्ट सबमिशन के लिए या पर्सनल लर्निंग के लिए, प्रोफेशनल लर्निंग के लिए, किसी भी चीज़ के लिए आप इस प्रोजेक्ट को यूज़ करना चाह रहे हैं, तो अगर आपको source code चाहिए आप मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। डिटेल्स जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी हैं और पिन कमेंट में भी हैं। I will be happy to help you. That's all for this video guys. Stay tuned for more such interesting videos on AIML and projects related to AIML. Till the next video, bye bye, take care.